जिस विचारधारा पर हम बात कर रहे थे वो उदारवाद थी और उदारवाद के बारे ने पिछले व्याक्यान में हमने ये समझने का प्रयास किया था कि उदारवाद वे विचारदारा है जिसका संबन मनुष्य की सवतंतरता से जुड़ा हुआ है और ये मनुष्य को अधिक्तम सवतंतरता देने का समर्थन करती है जिसके पीछे उदारवाद का तर्क ये है कि मनुष्य एक विवेक्षिल प्राणी है और एक विवेक्षिल प्राणी होने के नाते उसे अधिक्तम सथिंतरता दी जलू जैनी तो उदारवाद वे विचारदारा की रूप में अस्तित में आई जो मनुश्य को अधिक्तम सथिंतरता देने का पक्षदर है और साथ ही साथ उदारवाद पर हमने इस बात पर विचारदारा है जो यूरोप में उस दोरान विक्सित हुई जब यूरोप में सामतवाद का पतन हो रहा था और बाजार अर्थवरस्ता अपने का जन्म हो रहा था उदारवाद ऐसी परिस्तितियों में ही विचारदारा थी जो राजनीति को बाज़ार अर्थवरस्ता के नुरूप मौट देने के लिए अस्तिक में आई तो उदारवाद का जो जनम भूमी वो बनी वे इंग्लेंट था और इक विचारदारा के रूप में इतने को एक्रंबद सिद्धां देन ही और समय और परहेंटिति के अनेशार उदारवाद मेँ प्रिवर्तन आएएं उदार वाद दो परिवर्तनों से गुझरा है, पहला परिवर्तन आया जब पर्मप्रागत उदारवाद, यमा परिवर्तन आया और दूसरा परिवर्तन आया जो परिवर्तम निस साथ के देशक में नव उदारवाद के रूप में अस्थित में है तो इस तरह उदारवाद एक क्रमबत से धांत नहीं है संद्व परिस्तिति के अनुरूप इसमें काफी परिवर्तम नहीं है आज हम प्रमप्रागत उदारवाद का ध्यन करेंगे प्रमप्रागत उदारवाद जो 19 वी शताब्ती का उदारवाद केते हैं और वे इंग्लेंड वर्स्तिक में आया और जिसने मनुष्य के कुछ प्राकुर्तिक अधिकारों को माननेता थी और यदी राच्चे इन अधिकारों की रक्षा नहीं कर पाता तो उसे बने लिने का को अधिकार नहीं है तो चिर सम्मत उदारवाद जिसे हम प्रमप्राकत उदारवाद या उनीश्वी शताब्दी का उदारवाद कियते हैं जिससे अधिकार उदारवाद लगबख सभी शेत्रों में मनुष्यों की अधिक्तम सब्तंतरता पर बल देते हुए नकारात्मक सब्तंतरता की बात करता था यह है कि मनुष्य के जीवन के लिए अन्यूंतम परतिबंद होने चाहिए इसे हम नकारात्मक सब्तंतरता का आधार मानते हैं कि जितने कम परतिबंद होँगे उतने ही जहीज़ादा मनुष्य को सफतंत्ता होगी इसलिए सफतंत्त रता को परिवाशिद किया इस रूप में कि मनुष्य को रूप मनुष्य के जीवन में यून्तम हस्तक्षेव नियूनतम पर्तिवन होने चाहिए तो प्रमप्रागत उदारबाद में राज्य के कारे शेत्रव को सिमित करने की मान। यानि राज्य का कारे शेत्रव भारे आक्रमान सारजनिक विवस्ता आंदिक विवस्ता और सारजनिक विर्मान जीसी कुछ विश्यों तक ही सिमित होना चाहिए। राज्य को कभी भी लोक कन्याम के कारे या बाजार अर्थ विवस्ता में अधिकता में अस्तव शेम्चीजर नहीं में गुछें। तो इस रूप में जो अधारबाद विक्सित हुआ वे अधारबाद, हम्चछ, सम्मत अधारबाद या प्रम्परागत अधारबाद के रूप में जानते हैं और इसे हम सामान में diamond 19rir शडा Augensthी के अधारबाद के रूप में व्याख्या करते हैं अब उदारबाद में परिवर्दान आया विसुष राधी के दुरान में इसके पीछे दो बर्भू गड़ना रही एक 1917 सोव्य संगी साम्नेवादी करांती और 1930 की विश्वियापी आर्थिक मांती यह माना गया कि जब राज्ये मुनुष्य आर्थिक शे नियुंत्म हस्तक्षेव करना चाहिए आर्थोव्यवस्ता अपने अपने नियमों से ही संचालीत होती है बाजार के अदुर्ष चेहाद उसमें संतुरन बनाए रखते हैं इसलिए राज्ये को आर्थिक शेत्रम्य नहीं करना चाहिए दुश्परी नाम ये सामने आया कि आ आर्थिक शेत्र में राज्जे की ऐ हस्तक्षेव की निती के कारण आर्थिक विशमताइं बड़ी और खास तोल पर मजदूर बर्ग की आर्थिक इस्तिती बहुत खराब होने लगी और ऐसी इस्तिती में विश्विवापी मंदी हुई 1917 की रूस की सामनवादी करांती हुई इस बज़े से उदारवाद में परिवर्तन आया कि अब ये माना जाने लगा कि राज्जे को अधिक्तम हस्तक्षेव करना चाहिए और आगे चलके ये धाड़ना लोक कल्यान कारी राज्जे के रूप में बश्चित हुई कि राज्जे क अदिक्तम सहायता परदान करनी चाहिए कमजोर वर्ग के लोगों के हितों है लिए अप तक जो नकारात्मक सब्सथन्द्रता की अद्धान अथा थी उससे सब उसकी जगें उसने सकारत्मक समतंतरता का ले ली और राज्ये का अधिकतम कारेशेत्र यानि राज्ये जनता के हित में अधिक से अधिक कारे करें इसलिए एक लोगकर लियान कारे राज्ये की प्रस्तावना अस्तित में आई और सकारत्मक समतंतरता पर बन दिया जाने पुरान दित्य विश्यूत के बाद बेटेन में भी और अमेरिका में भी व्यापक इस तरह पर राज्जे ने लोकल लियनकारी कारे को अपनाना शुरू किया और यही वज़े है कि उदारवाद में यह परिवर्तन हुआ कि जिसे हम आधुनिक उदारवाद या बीसवी शदा केते हैं उसमें राज्जे के अधिक्तम हस्तक्षेप को सही ठराया लोकल लियनकारी राज्जे की अवधार्ना अस्तित में आई उससा सकारात्मक सब्संत्रता पर बल दिया जाने लगा यानि सकारात्मक सब्संत्रता का आर्थ यह है कि बेगती पर परतिवंदों का करने की प्रयाप्थ सबसंत्रता और राज्य दोरा उसकी प्रयाप्थ साहेता भी की जाने चाहिए ताकि वे अपनी सबसंत्रताओं को अधिक्तम उपयोग में ला सकी तो इस तरह उदारवाद प्रप्रागत उदारवाद से चलते हुए आधुनिक उदारवाद में परिवर् की कारेशेत्र को सिमित करना की बात कहीं।